हैपी मकड संक्रांति काईज आप सभी को मेरी तरब से धेर सार इशुक कम नाए मकड संक्रांति की और हमारे महाराष्टर में यानि मराथी बोलते है तिड़कुड गया और गोड़कुड गोला मिस तिड़कुड जो होता है वो खाओ और मीठा-मीठा बोलो ऐसा उसका मीनी ह होता है मैं करने वाली हूँ पूजा की तहरे मतलब पूजा की तहरी कर रही हूँ और इसके बाद अभी मेरी पूजा होगी तो इसकी बाद बिनाऊंगी मैं खाना तो आज होता है तो खाने के लिए कुछ स्वीट वगरा बनेगा और और काफी दिनों से रिक्वेस्ट आज मैं जो भी कुछ करूंगी तो आगे देखी लोगी आप क्या क्या होने वाला है तो चलिए फिर मैं पूजा कर ले थी उसकी बाद मिलती हूँ आप से यहां पर मैं पूजा रखने वाली थी डाइनिंग पे तो इसी वज़ेसे मैं अच्छा से पोच रही हूँ डाइनि जो भी मतलब पूजा होती है वह यहां पर ही करती हूँ डाइनिंग पे तो वह मैं यहां पर कर रही हूँ मतलब पहले रंगोली बना लूँग अच्छा से और फिर उसके बाद यहां पर मेरी रंगोली हो गई है और कैसे लग रही है मुझे जरूर बताना और मेरे ना जिन टीडगूर नहीं बनाया जाता है ऐसे हमारे साइड में बोलता है पहले दिन भोगी होती है मतलब जिस दिन लोरी थी उस दिन भोगी थी हमारे यहां पर तो उस दिन टीडगूर नहीं बनाया जाता है तो इसे वजह से मैंने नहीं बनाया था और उसके अगले दिन मु बना का रहा गना तो आपके करते चाहर है कि मतलब मंटारिय ही में जकाता है कोई मकर संक्रांति के दिन से ही कोई को बस्टार्ट हो जाता है और इस साल ना काफी कम दिन है हल्दी गुंगों के तो इस वज़ा से मुझे जल्दी रखना पड़ेगा हल्दी गुंगों आप कब रखने वाले हो मुझे ज़रूर बताना और यहाँ पर फिर अपी तीर गुड के लिए गुड भी चाहिए होगा तो मैं गुड की बेली जो है छोटी से वह इन्होंने लाके दी थी मुझे तो वह मैं अभी किस लूँगे अच्छा से मतलब पहले तो उसके तुकड़े वगरा कर लेते हैं तो मिक्सी में पीसने के लिए थोड़ा सा प्रॉब्लम नहीं जाता है तो इस वज़ा से अभी उसक इसका जो मोटा पार्ट होता है इससे मैं किस लेती हुए इस तरह से इसके बाद मैं उसका तीड़ बनाऊंगे मतलब वह पच्छे से पीसा जाएगा मिक्सी में और आज ब्लैक ड्रेस या ब्लैक साडी पहनी जाते है तो मुझसे ना साडी पहन के काम ही नहीं होता है मेरे मैंने याज पहनी नहीं आगर मैं साडी पहन लिती है और मुझसे बिल्कुल काम नहीं होता है कुछ भी काम नहीं होते और आज काम बहुत जादा थे कोई भी के दिनना काम खुर था हुता है तो इस собой से मैं क्या करती हूँ ना मतलब साड़ी नहीं पहनते यू उच्छो 문제가 पातीत में में पारोगोरी करें आफ़के हम प्रकूम आभए हमाम प्रकूभ और भूसे में're पहले हैं में які पढ़ए के इस उचेसे हैं हैं मैं स्वोश्षाम हो उ क्हा हो सब्सक्राइब मुझे जलिए से शर्क्राइब इस वी उन से डेलाओं तो यहां पर मेरा तीर गुर भी बन चुका है तदा टाइम नहीं लगता है तो इस तरह से कुछ लोग इसके लड़ू बनाते हैं बट मैं लड़ू नहीं बनाओंगे आज क्योंकि मुझे इतना टाइम भी नहीं है और लड़ू भी बाद में फोड़ना ही पड़ता है क्योंक यहां पर मैं हलवा बोलता है इसे हमारे जाय clock में तो इसके उपर गार्निशिंग के लिए ढ़्वा डालरिए मतलब इसके इदर अगर हलवा जबाने में आता लगता है अच्छा लगता है यहां परो यह मेरी पूजा की तयहरी और मैंने और तिर्ग्गणवा है क्योंकि प्रखता के लिए थीर्गुर् चाहिए लिए चाहिए होता है तो इसी ज़्वर जो से में पहले तीडगुर्ूर बना लिया विसके बाद मैं आप फूले बात की पूले हूं और जो मैं हम रही हैं टो मूझा कीon की जलाती यह चोटे चोटे मटीव होते हैं और उसमें से पता नहीं दो दिये जाते हैं शायद किसी को तो हमारे इसमें न दो मटकों की पुझा की जाती है हमारे साइट में इस तरह से ये चुटे-चुटे मटके होते हैं उसकी पुझा की जाती है और एक मटका किसी को वान देना पड़ता है किसी को दान मतलब दान में देना पड़ता है तो वो डखके देना पड़ता है इस तरह से वो दूसरा मटका मैं किसी को दे दूँगी और एक मटका हमें घर पे रखना पड़ता है तो इस तरह से ही उसमें गेगु, गाजर, बेर वगरा सारी चीज़े हमें उसमें आड़ करने पड़ती है और उसके बाद फिर उसके पूजा करने पड़ती है तो इस तरह से होता है हमारे साइड में पता नहीं आप लोग की साइड में होता है या नहीं होता है सिर्फ महाराष्ट्र में ही होता है ये सारी चीज़े I think महाराष्ट्र में ही होती होंगे बट महाराष्ट्रा में भी अलग-अलग जगा पर अलग-अलग रितीरी बाद है तो हमारे साइड में ऐसा होता है आप लोगों की साइड में कैसा होता है जरूर बताना मुझे आप लोग पाच मटके की पुझा करते हो या दो मटके की पुझा करते हो ये भी ज़रूर बताना तो इस तरह से और फिर इसे न मटके पूजा होने के बाद इसे ढखके रखा जाता है मटको को तो इसको ग्रीन कपड़े से वगर ढखके रखा जाता है तो इस तरह से मैं भी ढखके रख दूँगी और बिल्कुल नहीं दिखने देना होता है इसे और जब इसको किसी को दान देना होता है तो वह भी ढखके ही देना होता है इस में से एक में जब दान दूँगी तो भी ढखके दे दूँगी तो अभी मैं आरती कर लोंगी और उसके बाद मिलती हूँ आपसे पुजा हो गई है आर्थी हो गई है इसके बाद मैं यहाँ पर बनाने वाली हूँ गुलाब जामून मतलब खाला जामून तो इसकी रेशीवें मैं आपके साथ शेयर करती हूँ तो यहाँ पर मैंने गिट्स का जो पैकेट होता है वो लिया है पता नहीं आप लोग मिलता है या नहीं मिलता है जो भी आपके साइट में मिलता हो वह आप ले सकते हो ऐसा कुछ नहीं मैंने जो लिया है वही आपको लेना है कोई भी packet आप ले सकते हो तो नहीं में नहीं आपको दिखा दिया तो यहां पर मैंने dangles a canary को call рं pom Di कर सकते हो बट मुझे ग्रीन के लगे ना काफी ज़्यादा पसंद है इसी वज़े से और इसमें आपको एड़ करना है छोटा वाला एवरीडे का पैकेट मतलब मिल्क पाउडर का यह जरूर एड़ करना यह स्किप मत करना क्योंकि इससे ही आपकी जामून है मतलब गुलाब जामून ऑcontrolled आप बोलोंगे तो बहुत ही ज्यादा टीस्टी बनने वाले है और बहुत ही ज्यादा स्वाफड बनने वाले हैं तो इस तरह से मैंने इसकी लोई बना ली लिए है और इसे भी रेइस्ट करने केलिए रख दूँगे और इसके बाद मैं यहां पर बना रही हू इलाइची की पाउडर तो इलाइची की पाउडर में जैसे कि मैंने लड्डू की रेसिपी में आपको बताया था कि इलाइची में अगर आप चीने में इलाइची मिक्स करके पीसते हो तो जल्दी सी पीसी जाती है और इस तरह से खड़ी इलाइची ही मैं पीसती हूँ इस त मैं रखते užब बिकल न है तो इस तरह से मैं पड़र बना कर देती हूं यह मेरी चाय में भी काम काम आती है तो तो डेली चाय में पीजा तेली चाये के लिए हैं भी हमार लगो यह इießen अधिया जालता है तो आफ यह मैं यहां पर थोड़ा सा पिर यहाँ पर मैने दो गलास पानी लिया था। दो हीि कलास आपको चीनी लेनी है। और यहाँ पर मेरे जो हमने रेष्ट करने के लिए रखा था जो कैवलते हैं वो लूई रखी थी उसकी ऑ्रना जामुण नहीं तुमें मैं पाणि डालके अच्छह से उसे गुद़ लूगी तो वो आ अच्छह से जो यहाँ बना को जो नहीं जो बनाने वाले हैं तुछ प्रोसिजर में ही आपको ध्यान देना है अगर आप लोई बनाने में ध्यान देते हो तो उससे ही आपका सारा आगे का प्रोसिजर है मतलब आगे कर डिपेंड करता है कि आप किस तरह से लोई बनाते हो तो पहले आपको अच्छे से जो आटे को है थोड़ा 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 पाने डालके अच्छे से आपको गूल लेना है soft बना लेना है और उसके बाद ही आपको उसकी लोई बनानी है और लोई भी आपको ऐसे नहीं बनानी है बिल्कुल हलके हाथों से नहीं बनानी है बिल्कुल आपको प्रेस करके उसको अच्छा से प्रेस करके उसकी लोई बनानी है और ताकि वो उपर से चिकनी बने मतलब लो ege जाएं जो हम लोग 11 माटे ना तो अच्छ न्हीं बनाते हे उनको भी इस वजह से उनकी दूटलब जमन वहाल फटने लगते हैं और एकदम इस तरह से अगर बनाते हो आप तो बिलकुल होटेल जैसे गुलाब जामन बनते हैं आप बात में देखी लिना मेरे भी गुलाब जामन नहीं बिगड़ते मैं खुद की थारीफ नहीं कर रही हूं बढ़ आप देखी लिना आगे कि मेरे कभी मतलब जब भी मैं थाय कर लोंगे अच्छा से तो यहां पर मैं जो इलाई जी की पाउडर बनाई थे हमने वो चाचनी में डाल रही हूं कि चासनी हमारी बन चुकी है और यादा घंटा हमें चाहिन बनाने है आदा घंटा तो लगी जाता है चाषनी बनाने में थोड़ी उसकी कंसिस्टनसी सब्सक्राइब करें सब्सक्राइब करें iksmen ट्प किरें श्रयzwischen देना चाशनि को और यहाँ पर और फ्राय करने का भी ठीक है प्राय करने के इस विभी ठीक है तब अगर ज directing घरम तल में magic डालएगा रिक्तलoss अगर और जयदा गृम तेल में बढ रिया गिum तो इस तरह से और आप देख सकते हो चिकने अगर आप गुलाब जामन बनाते हो तो बिल्कुल आपके गुलाब जामन कहीं से मेरे दिख रहे हैं आपको गुलाब जामन फटे हुए बिल्कुल नहीं फटेंगे आपके गुलाब जामन और इसी तरह से आप अगर बना लोगे तो अच्छे से और उसका थोड़ा सा आपको काला जामून बनाना है तो थोड़ा सा ज्यादा डार्क करना पड़ेगा मतलब हम लोग थोड़ा सा ब्राउन रखते हैं गुलाब जमून बनाता है तो उस टाईम ब्राउन रखते हैं थोड़ा सा आपको ज़्यादा फ्राय करना पढ़ेगा इससे और हाँ कम आज में ही होने देना है नहीं तो किसी की क्युलाब जमौन आप देखंगे कि अंदर से कच्चे ही रहता है मतलब जब आप चास्ने में डालते हो तो उसमें चास्नी अंदर से पकड़ लगिए और अगर आपके अंदर से पकड़ने लगे मतलब चास्नी नहीं पकड़े तो समझ जाना कि आपने एक तो फ्राइ नहीं किया जिसे या तो चासनी आपके थंडी है और चासनी गरम हो जब रहेगी तभी आपको उसमें एड़ करना है मतलब गुलाब जामन उसमें एड़ करना है गरम गरम चासनी में ही आपको एड़ करना है गुलाब जामन और तभी का फैरा गुलब जामन में अंदर तक चासनी जाएगी और हम ठीठ थंडी हो तो थोड़ा सा गरम कर ले अदुनलब ज्रत कर ना तो इस तरह से में सारी ज़ुब बनाकर ऐसा ट involve जो यह और बना के जयाधा सारी बना कर अपर कि मत देना ऐसे जितनी लुई याée इतनी की फ्रीक कर लिया करो मतलब भीषित बिल्कुल कभी पे आपके गुलाव जामन नहीं बिगडेंग तो इस तरह से ब्लब्यू जाती है जिए थि ब्रॉब्लम वह जो प्रॉब्लम है वह आपको फेस बाहर से काफी ज़्यादा सस्ता पड़ता है और बाहर जैसा ही मतलब स्वीट आप घर पे बना सकते हो गुलब जमन आप घर पे बना सकते हो और ज्यादा मेहनत भी नहीं लगती है इसी तरह से अभी मैं सारी लुईया बना लूँगे और उसके बाद फ्राइ कर लोंगे और ज्यादत ही जैसे चास्टने में डालने के बाद वह अक्छस से इसमें चास्टने सो कर लेंगे और हमारे जो गुलब जमने वो ररिडी हो भीसना है अधनैया पाओडर मैं घंडा सर्धानिया खरेंब छएक मारव्लावी भी डरते हैं क् intimacy भूल्ज कुछ ने बोज़ाएं कंयों कि मुझे खृट मुझे colabor uneasy, इमार्ट से ष्यां में घर दो रिसी सबीन है तो इसी वाज़ससे मैं धनिया पार्वडर ज़्यादा बना कि नहीं रखती हूँ पे-धश जरूरत होती है मैं इसने टाइम बना लेती हूँ और मैं तोड़ा सा मैं उसे क्या बता है भून लेती हूँ धनिया को और इसके बाद मैं अच्छा से उसके पाउडर बनात के ताजे ताजी ही रख देती हूँ उतने मेरी 8-15 दिन चल जाती है उसके बाद मैं और पीस लेती हूँ और यहाँ पर अद्विक बहुत परेशान करा था अद्विक को बैठना था वहाँ पर ही मेरे पास ही बैठना था उसे तो इसे हो जैसे मैंने हाथ वगरा लगाता है बट उसको अगर समझाओ कि यह चीज गरम है इसे पीटा हाथ नहीं लगा ना तो वह समझ जाता है वैसा इससा कुछ नहीं है उसका कि सारी चीजों काथ लागा सिर्फ अधर उधर मतलब स्पून है तो वह गिरा देगा स्पून से खेलेगा तो लेकिन वह इतना भी नहीं है कि उसको नहीं समझेगा विल्कुल भी तो गरम चीजों को हाथ नहीं लगाता है उसको एक बार बतातू मैं कि ये चीज गरम है बटा तो उससे वो दूर ही रहता है तो इसी वज़े से मैं उसको बिठा सकती हूँ तो यहां पर मैं सारी धनिया जब पीस लोंगे और उसे अच्छे से बरने में भरके रख दोंगे पीस लोगे रख दोंगे जसे बर्भाम पाइब पीस लोंगे इस से लोगने में सारी आख प्टा रख बरके जब चारे जसे बर्शाख क्र दोंगे चाली से और वांगे वाइब है झाल झाल जावन हमारे रेडी हो चुके है और यहां पर मैंने इसे ना सोक करने मतलब चाशनी के बाद उसके बाद मंखिनित, इसे नार्यल का है उसके बाद यहां यहां आरेलि के ना जांकरिया स्थी है'. तो इस तरह से रेसीपी ज़रूर बतना आयोग आपको रेसीपी अच्छी लगी हो और ट्राय ज़रूर करना यहाँ पर मेरा खाना भी बन चुका था यहाँ पर मैं मूंके दाल के पकोड़े बना रही हूँ actually मैंने मूंके दाल बिगोने के लिए डाली नहीं थी तो यनोंने time पर बुला कि मुझे मूंके दाल के पकोड़ की खाने करके तो मैंने फिर थोड़ा सा गरम पानी में मूंके दाल बिगोने के लिए डाल दी तो बिग घी थी जल्दी से कुछ प्राब्लम नहीं हुआ था यहाँ पर पकोड़े बनके रेड़ी है आप भी आज यह खा लीजे और हम लोग भी खाना खाया लेंगे और इसके बाद हम लोग यहाँ पर पतंग उड़ा रहे थे आप देख सकते हो क्योंकि यह जो फेस्टिवल है वो पतंग क आता एक्चुली बट इनोंने मुझे उड़ा के दी थी और फिर मैंने सिर्फ पकड़ी थी तो इस तरह से हम लोगोंने पतंग उड़ा उड़ा थे और काफी जादा मजा किया था इस दिन यहाँ पर मेरे फ्रेंड और उसकी भाबे भी आई थे तो वो भी पतंग उड़ा यहाँ पर उड़ाने की कोशिश कर रहे थे बट उनको नहीं आ रहा था तो फिर उनोंने हमने क्या गिया इनको बुलाया और फिर इनको उड़ा के मांगा तो फिर इनोंने उड़ा के दिया था तो फिर हम लोगोंने वो सिर्फ धागा पकड़ा था तो इस तरह से फिर हम ल पता उड़ाना हो गया था तो हम लोग आ गये थे नीचे और यहां पर फिर अभी हल्दी कुम्कुम मतलब दूँगी मैं उसे मतलब मेरी फ्रेंड की भाबी को तो यहां पर फिर दिलगुर वगरा दे रही हूँ और उसके बाद जो मठका होता है वही दिया जाता है तो उस वाला मठका है जो मैंने उसकी पूझा की थी तो वह वाला दे दूँगी और हाँ इसके बाद ना मेरी तबब्र बेत मतलब यह लोग जाने के पाद मेरी तबी इतने ज़ी रदल हो गी थी मतलब खराब में साइसा की मेरा बाड़ी पेंड भी होने लगा था मेरा सिर्द भी होने लगा था बहुत ही जादा मेरा सिद्धत होने लगा एकदम से अचानक से और इसके बाद मुझे कुछ भी नहीं सूजा तो मैंने क्या क्या एकदम से सो गई तो उसके बाद घर पर टैबलेट भी नहीं थी तो मैंने इनको कॉल किया और इनको बोला कि टैबलेट वगरा कि आपने और यह की तो फिर यह लेकर आपको सब्सक्राइबAPPों अगर आपको यह व्लॉग में आपसे आप thing के क्रादये।